कि बिहार भारत का एक राज ही नहीं बनकी एक अखंडित पूब भाग है इसके बिना भारत के गौरवाम्वित इतिहास की कल्पना तक नहीं की जासे राजनीती का प्रथम चरण, धर्म और दर्शन का अखंडित क्यान पांडेत, साहित, कला आदिछ हित्रों में इस राज की मेंती पूरका थे विशेश यह है कि इस धर्थी पर कई विप्रीदार तक पहलों ने जनम नहीं और अपने उतकर्ष पर पहुँचकर समस्त संसार का ध्यान अपनी और के द्रिभी की अगर इस राज्ज ने समराच चंत्र गुप्त मौर का उतकरष्ट राज तंत्र देखा तो वहीं वैशाली की धर्थी पर लोगतंत्र का विखास है अगर यहां गंगा की अविरल धारा इस भूमी को पूरवर पवित्र और वंदनिय बनाती है तो वहीं कोशी रूप धारा कर उत्तर भाव को शुका को भी कतती है जिस काल खंड में यहां की भूमी पर विश्व की प्रथम सेक्षडिक संस्थान नालंदा विश्व विदाले का निर्माड एवं विकास हो रहा था अब अब उसी काल के दोरा उत्तर भारत के विदिलांचल छेते हैं बूर्श पर अपरावी अपने मुद्कर्श परते हैं अत एव विपरीद पहलूओं का उत्दम है यह अरोखा राज्य प्रावार्ण झाल